नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका। हम लेसन नंबर उनसठ मतलब सिक्सटी में फिफ्टी नाइन में है और इस लेसन में हम देखेंगे कि कैसे हम फिश आई इफ़ेक्ट का प्रयोग करके एक स्प्राइट के बैकड्रॉप को फूलता या सिकुड़ता हुआ दिखा सकते हैं। पिछले कुछ लेसन में हमने बात करी है Graphic Effects की। आ, आप आ, मैंने जैसे बताया Fisheye effect एक Graphic Effect है जिससे कि हम स्प्राइट के बीच वाले भाग को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। आ, इसके बारे में और जानने के लिए आप मेरा डिस्क्रिप्शन को देखिए, मैंने उसमें एक वीडियो लिंक दिया है जिसमें कि मैंने Graphic Effects के बारे में काफ़ी बात करी है। पर यहाँ बात करते हैं Fisheye effect की, और मैंने एक छोटा सा प्रोजेक्ट बनाया है जिसमें कि ये बीटल एक कह सकते हैं जंगल में वॉक कर रहा है। तो अब देखिए मैं कैसे Fisheye effect लेके इस बीटल को बार बार बढ़ता और सिकुड़ता हुआ दिखाऊँगा और ऐसे लगेगा कि उसके दिल की धड़कन को मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो मैं बीटल में जाऊँगा और मैं बीटल कोड देता हूँ व्हेन फ्लैग क्लिक लुक्स में जाके मैं सबसे पहले बोलता हूँ set fisheye effect to set, let's say fisheye effect to zero. उसके बाद फॉरएवर अगर मान लीजिए मैं करूँ कि change fisheye effect by say 25, right. अगर मैं इसको ऐसा चेंज से in this case fisheye effect by 25 और उसके बाद जी मैं छोटा सा एक वेट यहाँ दे देता हूँ। अगर मान लीजिए मैं केवल इतना करता हूँ तो आप देखेंगे कि कैसे मे बी मैं 0.2, 0.2 अगर मान लीजिए मैं केवल इतना कोट करता हूँ तो देखिए कैसे ये बीटल मोटा मोटा सा होते जाता है। पर इसको एक तरफ दिशा में ना जाने के बजाय हम इसको दोबारा से कर सकते हैं और इसमें बोल दूँगा माइनस ट्वेंटी फाइव। तो आप देखिए कैसे लगता है कि बीटल उसका जैसे कि हार्ट बीट आपको दिख रहा है, मतलब उसका दिल की धड़कन आपको दिख रही है। अब इस कोड को थोड़ा सा और हम आगे बढ़ा सकते हैं, हम इसको बीटल को इसमें इस जंगल में टहला सकते हैं। तो मैं इसके लिए क्या करूंगा कि मैं बोलूंगा when flag click go to let's say minus two hundred, मतलब आप लेफ्ट में चले जाइए और साथ में फिर आप you know थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे चलते भी रहिए। तो मैं इस कोड में मान लीजिए मैं इसको कर दूं मूव फाइव स्टेप्स, तो अब लगता है कि बीटल जो है बाएँ हाथ पे शुरू करके और चलता हुआ स्क्रीन की तरफ जा रहा है। अब इसको अगर आप थोड़ा सा और खूबसूरत बना, बनाना चाहें तो आप इसमें फिर से कलर इफेक्ट का इस्तेमाल बैकड्रॉप पे कर सकते हैं, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में देखा। अगर आप चाहें तो आप बोल सकते हैं when flag click set colour effect to zero, उसके बाद forever forever change colour effect by change colour effect by let's say five and then maybe उसके बाद मान लीजिए वेट ज़ीरो पॉइंट टू सेकेंड। आप देखेंगे अगर मैं ऐसा कर देता हूं तो आप देखेंगे कैसे जो पीछे का बैकग्राउंड है वो भी लगातार कलर बदलता जा रहा है। तो ऐसा लगता है कि हमारा आ, कुछ जंगल से कुछ तरह का मौसम बदल रहा है या कुछ सीनरी बदल रही है और आ, हमारा बीटल उससे वॉक करके जा रहा है। बहुत ही सुंदर लग रहा है एनिमेशन ये। आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। फिर से मिलेंगे अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।